देखिए <clears throat> बात ग्रेविटेशन की हो रही थी, तो ग्रेविटेशन में एक वर्ड आता है ग्रेविटी। ग्रेविटी वर्ड इंग्लिश में कभी सुना है? ग्रेविटी का मतलब तो इंसान के अंदर ग्रेविटी होनी चाहिए, यू शुड हैव ग्रेविटी, सुना है कभी? नहीं सुना। क्या होता है? मतार से जुड़े रहना चाहिए मतलब। ग्रेविटी का मतलब होता है कि भाई एक आप जा रहे हैं और रास्ते में चार लोग मिले तो एक सम्मान की नज़र से देखा, एक लोग ने आया जैसे बेकार इंसान है, तो एक अंदर जो ग्रेविटी होता है आपके प्रति अट्रैक्शन होना चाहिए समाज का। अट्रैक्शन मतलब सुंदरता खूबसूरती का नहीं, एक आदमी की हैबिट का, तो उसको ग्रेविटी कहते हैं। तो यहाँ पर मतलब क्या है कि भाई अर्थ हर बॉडी को अपनी ओर अट्रैक्ट करती है, तो ये उसकी ग्रेविटी है, ठीक है। तो लिखिए कहानी थोड़ी सी। Gravity is the force by which earth attracts, by which earth attracts a body towards its center, by which earth attracts body towards its center. यही रीजन है कि कोई बॉडी अगर फेंकी जाती है तो अर्थ हर बॉडी को अपनी ओर खींच लेती है, ठीक है। अब ये नुकसानदायक भी है और फायदेमंद भी है। नुकसानदायक ये छत से कोई गिरे तो मर जाएगा नीचे गिर करके। ये मन में हो, जब हम कहें अच्छा अट्रैक्ट करो तो अट्रैक्ट करे, ना कहें ना करो तो ना करे, लेकिन करती है वो। अब एक होता है भी इंटेंसिटी उस ग्रेविटी की कितनी होती है, तो इंटेंसिटी ऑफ अच्छा ग्रेविटी, एक होता है ग्रेविटेशनल फील्ड, ग्रेविटेशनल फील्ड। देखिए ग्रेविटेशनल फील्ड अर्थ का भी होता है, ग्रेविटेशनल फील्ड हर इस, हर एक मास पार्टिकल का होता है। अगर हम एक मास पार्टिकल हैं तो हमारे चारों तरफ भी एक फील्ड है, उस फील्ड के अंदर अगर दूसरा मास पार्टिकल आएगा तो it will feel attraction. Earth के चारों ओर की हम बात करेंगे तो अर्थ का ग्रेविटेशन फील्ड निकालेंगे, तो हम अर्थ की बात यहाँ करेंगे मेन, ठीक है। तो हम लेकिन डेफिनेशन में किसी बॉडी की बात करेंगे, किसी बॉडी के चारों ओर का एक ऐसा फील्ड जिसमें दूसरी बॉडी अगर आवे, मास पार्टिकल की बात कर रहे हैं, तो उसमें फोर्स लगे तो उस फील्ड को हम क्या कहते हैं, ग्रेविटेशन फील्ड। जैसे अर्थ के चारों ओर एक फील्ड है, फील्ड का कंसेप्ट देने वाला न्यूटन। भाई न्यूटन का मानना था कि जब सेब का जो एक एग्जाम्पल है वो कंसेप्ट फील्ड से है, सेब का एग्जाम्पल फील्ड से है, सेब का एग्जाम्पल इनके लॉ ऑफ ग्रेविटेशन से नहीं है। लॉ ऑफ ग्रेविटेशन उन्होंने केपलर के नियम से दिया था। हमने जो कल नाम बता रहे थे वो टाइको ब्राहे था। टाइको ब्राहे जिन्होंने मेन स्टडी किया था प्लैनेट्स के मोशन के बारे में, और बाद में उसका अध्ययन तो किया उन्होंने, लेकिन कोई चीज़ समराइज नहीं कर पाए थे। समराइज किया था, अध्ययन किया था मिस्टर केपलर ने, और केपलर के नियम की हेल्प से न्यूटन ने अपना ग्रेविटेशन का नियम दिया। लेकिन अर्थ के चारों ओर जो सेब का एग्जाम्पल है वो केवल ग्रेविटेशन फील्ड से है।
भाई उनका मतलब था अगर पेड़ से सेब गिरा तो सेब नीचे क्यों आया? उनका मतलब भाई शुरुआत में मानना था अगर कोई बॉडी मूव कर रही है तो मूव कैसे कराओगे, बॉडी को ऐसे पकड़ोगे और मूव करा दोगे, लेकिन बिना छुए वो सेब नीचे आ गया। तो ये हर जगह होता है जहाँ जहाँ अर्थ है। तो उनका मतलब था कि अर्थ के चारों ओर एक ऐसा फील्ड है जो बिना टच किए उसको किसी बॉडी को अपने खींचती है, तो उस फील्ड को हम क्या कहते हैं, ग्रेविटेशनल फील्ड। तो हम बात तो अर्थ की कर रहे हैं, लेकिन बात सबके ऊपर लागू होती है। अगर ट्रांसफार्मर रखा हुआ है तो उसके चारों ओर एक फील्ड है, उसके नज़दीक कोई बॉडी जाएगी तो बिकॉज ऑफ द मास वो ट्रांसफार्मर हमको खींच रहा है। अब खींच रहा है तो चिपक क्यों नहीं जा रहे? अब बगल में दीवार भी है, वो भी खींच रही है। अगर हर मास पार्टिकल हटा दी जाए, केवल ट्रांसफार्मर रखा होता तो खींच ले जाता। तो लिखिए gravitation field, the field around any mass particle. अब मास पार्टिकल का हम फिलहाल बात कर रहे हैं अर्थ की। Field around any mass particle in which, in which other mass particle experience the force of attraction, other mass particle experience a force of attraction called gravitational field. तो हम बात कर रहे थे ग्रेविटेशनल फील्ड की, तो हमने कहा किसी भी मास पार्टिकल के चारों ओर का वो फील्ड जिसमें दूसरा मास पार्टिकल अट्रैक्शन का फोर्स एक्सपीरियंस करे, उसको हम क्या कहते हैं, ग्रेविटेशनल फील्ड। भाई अर्थ के चारों ओर फील्ड एक है जिसमें दूसरे पार्टिकल अट्रैक्शन अनुभव करते हैं, लेकिन एक हाइट के बाद तो फील्ड गायब हो जाता है, तो वो ग्रेविटेशनल फील्ड नहीं है। ठीक है, अब उस ग्रेविटेशनल फील्ड की ताकत कितनी है उसको कहा जाता है इंटेंसिटी ऑफ ग्रेविटेशनल फील्ड। तो नेक्स्ट लिखिए intensity of gravitation field, intensity of gravitational field, intensity of gravitational field. तो लिखिए intensity of gravitational field, the force acting per unit mass of a body, force acting per unit mass of a body in the gravitational field, in the gravitational field is called intensity of that gravitational field, intensity of that gravitational field. तो वो डेफिनेशन वेरी कर सकती है बुक टू बुक, ठीक है। इसका मतलब समझिएगा, हमने दैट ग्रेविटेशनल फील्ड क्यों हमने किया, उस ग्रेविटेशनल फील्ड को किसी ने अट्रैक्ट किया, किसी ने क्रिएट किया होगा ना, तो जिसने क्रिएट किया उसके ग्रेविटेशनल फील्ड की बात कर रहे हैं। अब जरा क्वेश्चन एक उठता है कि मैं दस मंजिल पे ऊपर गया और वहां से फांद गया, और अर्थ ने क्या किया, हमको अपनी ओर अट्रैक्ट किया, आओ बेटा आ जाओ मेरे बेटा, तो बेटा आ गए। अब बेटा बचे ना बचे वो बात की बात, अर्थ से का मतलब है। बेटा ये सोच रहा है कि हमको फिजिक्स में पढ़ाया गया है कि मेरे पास भी मास है, तो ऐसा क्यों नहीं होता कि जब हम फांदते हैं तो अर्थ ऊपर आ जाए, हम कहे नीचे आए, अर्थ ऐसे हो जाए तो क्यों नहीं आती है? भाई हमारा भी तो अपना ग्रेविटेशन फील्ड है, तो उसी का आंसर यहाँ मिलने जा रहा है। हमने कहा मैं एक तो अर्थ ले रहा हूं और एक हम अपने आप को बेटा ऑफ अर्थ ले रहा हूं, ठीक है। हम एक जनरल एक डायग्राम बना रहे हैं, इसका कोई मतलब नहीं है। ये अर्थ है, अर्थ का मास हम मानेंगे कैपिटल एम और सफिक्स में लगा देंगे E, indicate for the earth. और हमने कहा कि सपोज करिएगा कि अर्थ के सरफेस सेंटर से आर डिस्टेंस पर हम हैं, ठीक है, और हमारा मास कितना है, स्मॉल एम। हम थोड़ा दूर भी हो सकते हैं, हम यहाँ से एक्स दूरी स्मॉल आर डिस्टेंस भी हो सकते हैं, हम ये पूरा कैपिटल आर माने, चलो ऐसा नहीं यहीं पर है, यहाँ भी हो सकते हैं। तो यहाँ पर हम हैं, तो हमारे और अर्थ के बीच में एक बॉन्डिंग है, एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम कर रहा है। क्या काम करेगा? F is equal to G M E M upon R square. हम अर्थ सरफेस की बात नहीं कर रहे हैं, अर्थ के सेंटर से थोड़ा दूर हम हैं, वहां की हम बात कर रहे हैं। तो अब इसमें हमारा भी ग्रेविटेशनल फील्ड है और अर्थ का भी ग्रेविटेशनल फील्ड है, दोनों ग्रेविटेशनल फील्ड है, दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं। तो मैं दस मंजिल से फांदू, मैं ही नीचे क्यों आऊं? कभी कभी तुम ऊपर आ जाओ, मेरा बेटा आ रहा है, चलो हम रिसीव कर लें जा करके। ऐसा क्यों नहीं होता है? तो मैं पहले intensity of gravitational field of earth निकालता हूं, फिर intensity of gravitational field of body निकालता हूं। तो जो हम निकालेंगे intensity, intensity of gravitational field of earth, इसको इंडिकेट करने के लिए हम यूज कर रहे हैं आई, और अर्थ के लिए यूज कर रहे हैं मान लिया स्मॉल जी, कुछ भी यूज करो, अर्थ के लिए ई यूज के लिए रहे, अर्थ के लिए हम बात कर रहे हैं। तो इंटेंसिटी का फॉर्मूला की डेफिनेशन क्या बताई हमने, बाद में बनाइएगा। इंटेंसिटी की डेफिनेशन हमने क्या बताई, force acting per unit mass in the gravitation field. तो इन द ग्रेविटेशनल फील्ड किसका ग्रेविटेशनल फील्ड? अर्थ का। तो फोर्स कौन एक्सपीरियंस कर रहा है? ये मास पार्टिकल। तो हम फोर्स को किससे डिवाइड करेंगे? जिस, जिस मास पार्टिकल ने वो फोर्स एक्सपीरियंस किया। भाई इंटेंसिटी आप ले, ले रहे हो अर्थ की, भाई ताकत किसकी आप नाप रहे हैं? अर्थ की। तो सामने वाले से पूछना पड़ेगा, ए, कितनी बड़ी कंटा पड़ा रहेगा, झनाक तो मारे नहीं सर, मुंह जो है इसे चौंधियागा। तो मारा अर्थ नहीं, जिसने मार खाया वही इंटेंसिटी बताएगा ना, तो उसके मास से डिवाइड करोगे। तो जब इसको स्मॉल एम से डिवाइड कर दोगे तो इंटेंसिटी क्या आएगी? G M E upon R square. अब अगर मैं यहाँ ये भी निकालना चाहूँ कि जो बॉडी गिर रही है ना, इसने भी तो अपना ग्रेविटेशनल फील्ड क्रिएट किया है, तो इसकी इंटेंसिटी क्या है? इसके ग्रेविटेशनल फील्ड में अर्थ भी तो आ रही है। वे हमारा मास है तो हमारे चारों ओर भी तो एक फील्ड है। तो अगर हम निकालें intensity of gravitational field of body, Intensity of gravitational field, G field लिखे दे रहे हैं ऑफ बॉडी। हम फिलहाल आई और बॉडी के लिए बी का यूज किए दे रहे हैं। तो फोर्स कौन एक्सपीरियंस कर रहा है? अर्थ एक्सपीरियंस कर रही है। तो यानी कि ये हो जाएगा G small M upon R square. अब जरा देखिए, अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड में अर्थ का मास आ रहा है और उस बॉडी के ग्रेविटेशनल फील्ड में बॉडी का मास आ रहा है। कौन बड़ा है? ये भयंकर बड़ा है। तो साफ साफ दिख रहा है कि अर्थ की इंटेंसिटी बहुत बहुत ज़्यादा बड़ी है उस बॉडी की इंटेंसिटी के। तो कहाँ से अर्थ तुम्हारे नी-, ऊपर आ जाएगी? तुम्ही को नीचे आना पड़ेगा। अगर आप ये ताकत है हनुमान जी जैसी कि आप आते जय श्री राम और आप अर्थ से दो गुने हो गए, अर्थ हमको खींचे वाला है, अर्थ को खुद ऊपर आना पड़ेगा, ठीक, वो तो ताकत है नहीं। तो फिलहाल इसीलिए बॉडी नीचे आती है। शुरू हो जाइए।